Hello everyone, welcome to Suman suggestion. Very useful tips. पहला, जब अपने हॉट पॉट में रोटी रखते हैं ना तो लास्ट में देखते हैं खाते वक्त कि नीचे वाली रोटी भीग जाती है और पानी पानी सा हो जाता है। तो अगर आप इसमें प्लेट रख दे तो देखिए मैं इतने सारी रोटी ये करीब दो घंटे बाद निकाल रही हूँ खाने के वक्त में, तो इस प्लेट में एकदम पानी नहीं है। निचला रोटी देख रहे हैं ना, एकदम सूखा हुआ है और जो भाप सारे निकले हैं वो देखिए हॉट पॉट में इस तरह साइड में जम गए हैं।
तो इस तरह निचली रोटी भीगे ना और बाकी रोटी का भी किनारा ना भीगे, इस तरह प्लेट रख दे। दूसरा, जब भी चाय बनाते हैं तो अपने अदरक भी डाल देते हैं शुरू में, तो दूध अगर पुराना हो तो कटने का ज़्यादा डर रहता है। तो इस तरह अगर जब दूध खोलने लगे, चाय लास्ट में खोलने के वक्त में अदरक डाल दें, चाय कभी भी कटेगी नहीं। थर्ड, जब कभी भी हम लोग परमल या मूढ़ी, बादाम वगैरह, चना, ये सब कुछ दिन के बाद ब्याम से निकाल के खाते तो सील जाता है। तो इसे अगर आपके पास ग्रिल है तो इसमें गर्म करें ना तो तावा और कढ़ाई से लाख गुना बेहतर इसमें एकदम फूल के निकलता है, भीतर से गर्म हो जाता है और चना या बादाम एकदम सोना, एकदम ताज़ा सा फील होता है। ये देखिए कितना अंदर से एकदम कुरमुर हो गया है। कढ़ाई वगैरह तावा में क्या बाहर से जल के सिकुड़ जाते हैं। बचे हुए चावल को फ्रिज में रख देने पर नेक्स्ट डे अगर ऐसे निकाले तो कैसा कड़ा कड़ा सा हो जाता है। तो उसे नॉर्मल करने के लिए, एकदम ताज़ा फील लाने के लिए आप इस तरह पानी को गर्म कर दें और इसमें इस चावल को डालकर दो मिनट के लिए गैस बंद करके ढक के रख दें। फिर दो मिनट बाद पानी निकाल लीजिए और फिर देखिए ये चावल एकदम ताज़ा पका हुआ लगेगा, एकदम फ्रेश हो जाएगा। इसी तरह ताज़े चावल में भी पानी निकालते वक्त अगर बचा हुआ चावल मिलाकर पानी निकाल दे तो एकदम पता नहीं चलता है। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक टिप्स है जो कि प्राय फल वगैरह कभी-कभी अपने कच्चे भी आ जाते हैं, जो पता चलता है एक दो दिन बाद में पक जाएगा, लेकिन ऐसे रखेंगे तो वो सड़ने लगता है, काला काला होने लगता है और पकता नहीं। तो उसे
कार्टन में रखकर और मोटे कपड़े, सूती जितने चादर वगैरह है
उसे ढक दे, और नहीं तो किचन में इस तरह का गेहूं का या चावल का बड़ा सा ड्रम हो, उसके भीतर भी अगर इस तरह घुसा कर रख दे तो गर्मी से एक दो दिन में चारों तरफ से एकदम पीला और इक्वल पक जाता है।
फलों को पकने के लिए कभी भी ज़मीन पर मत रखिए और खुला हवा में मत छोड़िए। इस तरह कार्टन वगैरह, पेपर या बोरिया हो उस पर रख कर चारों तरफ से लपेट कर गर्मी दे तो ये इस तरह देखिए कितने अच्छी तरह से चारों तरफ पीला पीला हो गया है, इक्वल पक गया है।
नॉन वेज वालों के लिए लास्ट में बहुत ही इंटरेस्टिंग टिप्स है।
नेक्स्ट जो मैं बताऊंगी, ये तो सभी को पता है कि भिंडी वगैरह जो लटलट होती है उससे बचने के लिए अगर नाइफ में ऐसे नींबू लगा दिए तो लटलट नहीं होता है, लेकिन एक बार लगाने से नहीं होता है। मैं ये करीब साढ़े सात सौ ग्राम काट रही हूँ भिंडी, तो मुझे इसे करीब आधा किलो काट लेने के बाद फिर बीच में एक बार और लगाना पड़ा है। तो मैं देखिए ये सारे भिंडी काट कर दिखा रही हूँ, मेरे नाइफ में एकदम कोई लटलट नहीं है। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप्स है। अपने पराठा वगैरह बनाते हैं ना तो इस तरह घी या रिफाइंड ऑयल कुछ भी थोड़ा सा कच्चे में ही लगा देते हैं, तो इससे क्या होता है, पराठा बहुत तेल एब्जॉर्ब करता है। लेकिन आप अगर इस तरह वाइट वाइट हो जाए, थोड़ा पका पका हो जाए, तब अगर तेल लगाएंगे तो काफ़ी कम तेल भी एब्जॉर्ब करता है, क्योंकि इस तरह पके हुए पोर्शन में अगर तेल लगाएंगे तो तेल अच्छी तरह से स्प्रेड हो पाता है, तो कम तेल में ही वो चारों तरफ फैल जाता है और पराठा भी फूला फूला होता है। क्या होता है ना, बहुत लोगों को प्याज से बहुत एलर्जी होती है, प्याज काटने लगते हैं तो पूरे आंखों में आंसू भर जाते हैं। तो अगर इस तरह आप पानी में भिगो दे करीब 15-20 मिनट के लिए तो पूरे इसके झाग तो निकल ही जाते हैं। और ये देखिए छिलके भी कितने आराम से एकदम निकल जा रहे हैं, एकदम पतला, कोई वेस्ट भी नहीं हो रहा है। लहसुन भी अगर आप छील रही हैं तो इस तरह पानी में 15 मिनट के लिए भिगो कर फिर छीले ना, तो देखिए छिलके तो आराम से निकल ही जाएंगे। और प्याज आप एक किलो भी काट लेंगी तो गारंटी है आपके आंख में एक बूंद आंसू नहीं आएगा। इस टिप्स को आप हल्के में मत लीजिएगा, ये बहुत ही यूज़फुल है। क्या होता है ना, कभी अपने पूड़ी पराठा वगैरह भटूरे वगैरह बनाते हैं तो स्लैब में पूरे घी घी लग जाते हैं, तो अगर किसी कपड़े वगैरह से पोछे तो पूरा कपड़ा भी उसमें तेल तेल हो जाता है। तो इस तरह ये आटे को अगर उस जगह पर लगा दिए तो देखिए कितना ये घी एब्जॉर्ब कर लिया है। अब देखिए स्लैब में बिल्कुल चिकनाहट नहीं है और आटे को बाद में रोटी बनाने में यूज़ भी कर लेंगे। ये नॉन वेज वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स है कि अगर fish chicken वगैरह लाते हैं और धोते हैं तो हाथ में कैसा एक स्मेल आ जाता है जो बहुत ही देर तक रहता है, साबुन वगैरह लगाओ तब भी नहीं जाता है। तो अगर इसको साफ़ करने से पहले इस तरह हाथ में सरसों तेल लगा लिए और फिर साफ़ किए तो बिल्कुल स्मेल नहीं रहेगा। और प्रिजर्व करने का भी उपाय है, नमक, हल्दी और थोड़ा सा नींबू का रस लगाकर फ्रीजर में रख दिए तो काफ़ी दिनों के बाद भी अगर आप इसे पकाएंगे तो काफ़ी सॉफ्ट रहता है। नींबू के रस लगाने से स्मेल भी कम आती है। Thank you.